बिटस्पतिवार को मुजफर पूर मीनापूर में रालोस्पा सुप्रीमों उपेंद्र कुश्वाहा ने होंकार भरा उपेंद्र कुश्वाहा ने चुनावी सभा में जनता से एक बार जीत दिलवाने की मांग की कुश्वाहा ने कहा कि जनता ने इंडिये और महा गठवन्दन को 15-15 साल की सत्ता दी है लेकिन बिहार आज भी पिछड़ा है इसलिए बिहार की जनता हमारे लिए नहीं अपने लिए हमारे गठवन्दन को वोट देकर भारी मतों से विज़ाई बनाए उपेंद्र कुश्वाहा गुरुबार को अपने रालोस्पा उमिदबार प्रभु कुश्वाहा के लिए मीनापुर गंज बाजार स्थित हाई स्कुल में चुनावी सभा को सम्बोधित करते हुए अपने परत्याशी के लिए वोट की अपील करने आये थे रालोस्पा के राश्ट्रिय अध्यक्ष उपेंद्र कुश्वाहा ने मीनापुर की जनता से 3 नवंबर को छत के पंखा चाप पर वोट देकर भारी मतों से उनकी उमिदबार प्रभु कुश्वाहा को जिताने की अपील की जी आज ये उपेंद्र कुश्वाहा जी का मीनापुर के इस अमर सहीद जुबा स्वानी की धर्ती पर आज उनका चुनावी कार्जक्रम था उसी के सिल्सले में आज यहां रामकृष्ण उच्विद्याले मीनापुर के मैदान में वो पधारे थे मीनापुर में अपार जन सहयोग मिल रहा है बिल्कूल आसा भरी निगाहों से लोग लराल उस्पा को देख रहा है कि आने वाले दिन में मीनापुर भरस्टा चार मुक्त हो सिक्षा का सुधार हो स्वास्त का बेहतर सुविधा हो अच्छी सरक बने इस निगाह से मीनापुर की जनता देख रही है इसी मेदान पर नितीश कुमार ने भी रेलिग की है और चिराक बास्वाने आज आपके उपेंदर खुश्वाने रेलिगी च्या लग रहा है इस बदला होगा मद्दान के लिए बदला होगा जुआ बर्ग बिलकूल ये फैसला कर चुका है कि इस बार बटन दबेगा छट के पंखा चाप पढ़ी क्योंकि उनमें भविश्वाने बटन दबेगा